Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, तीन स्टेट के registration और स्टार्ट हुए हैं। तो सबसे पहले हम Delhi स्टेट की बात करते हैं। Delhi स्टेट के 85 परसेंट State quota के लिए Counseling के registration स्टार्ट हो चुके हैं। Delhi स्टेट के जो IPU द्वारा Counseling करवाई जाती है उसमें दो प्रकार के registration होते हैं। सबसे पहले इसमें registration होता है और फिर Counseling के लिए registration अलग से होता है इसमें। तो आप पहले registration करेंगे तो उसमें 1200 इसमें fees डिपॉजिट करनी होती है और जब आप Counseling के लिए registration करेंगे तो इसमें 1000 fees डिपॉजिट करनी होती है। तो IPU के registration पहले भी ओपन हो चुके थे, लेकिन अभी री ओपन हुए हैं। तो इसमें जिन कैंडिडेट्स ने registration नहीं किया है वो registration कर सकते हैं और Counseling fees पे कर सकते हैं। इसके बाद जिन्होंने ऑलरेडी registration कर रखा है 1200 रुपीज पे करके, वो अपना Counseling fees डिपॉजिट करके आगे फर्दर पार्टिसिपेट कर सकते हैं Counseling में। तो इसका नोटिफिकेशन आ गया है, इसकी डेट आ गई है और इसके लिए जब जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक registration नहीं किया है वो टेंथ अक्टूबर 22 से सेवनटीन्थ अक्टूबर 22 तक registration कर सकते हैं, साथ में Counseling fees पे करके Counseling के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और जिन्होंने ऑलरेडी registration कर दिया है 1200 रुपीज पे करके, वो सेम डेट में Counseling fees 1000 rupees deposit करके आगे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें आगे का शेड्यूल ये भी दिया गया है कि जो कैंडिडेट्स रिजर्व्ड कैटेगरी के हैं, S C, S T, O B C, P W D, defence, army, E W S category के होते हैं, उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन IPU द्वारा ऑनलाइन किया जाता है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद में स्टेटस अपडेट हो जाता है कि आपका डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हो चुका है और आपका डॉक्यूमेंट्स से जब इसमें वेरीफाई हो जाता है तो आपको इसमें एसी के भी मिल जाता है, यानी रिसिप्ट भी इसमें मिल जाती है। तो जो ये कैंडिडेट्स हैं, रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट, इनको डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने होते हैं और 20 अक्टूबर तक IPU द्वारा वो वेरीफाई कर दिए जाएँगे। इसमें आगे इसमें बाकी अदर कंडीशंस भी दी गई हैं, तो वो आप इसमें देख सकते हैं, एलिजिबिलिटी की, रिजर्वेशन की, कौन कौन से course में, कौन कौन सी कॉलेज में कितनी सीटें हैं, ये सारा इसमें दिया गया है। IPU के registration का जो नोटिफिकेशन निकला है उसमें सब कुछ ये मेंशन किया हुआ है।
इसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट स्टेट MP स्टेट की, Madhya Pradesh state. Madhya Pradesh state second round से ओपन होता है अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए, यानी कि अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ की private medical college में second राउंड से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। registration इनका first round में ही किया जाता है, registration एक ही बार होता है। लेकिन कंडीशन ये है कि MP स्टेट में सबसे पहले MP स्टेट के कैंडिडेट को सीट्स दी जाती हैं, उसके बाद में अगर वैकेंट सीटें रहती हैं तो अदर स्टेट को दी जाती हैं। तो ये वैकेंट बहुत ही कम रहने की पॉसिबिलिटी है, यानी कि प्रीवियस ईयर में देखा गया था कि ये वैकेंट रही ही नहीं थी, ये सीटें वैकेंट रहती ही नहीं हैं। तो अदर स्टेट कैंडिडेट पार्टिसिपेट तो कर सकते हैं, लेकिन अगर सीटें वैकेंट रहेंगी तो उनको मौका मिलेगा, वो भी second राउंड से। अब MP स्टेट का जो शेड्यूल आया है वो ऑनलाइन registration कर सकते हैं ट्वेल्थ अक्टूबर 22 से और लास्ट डेट रहेगी 20 अक्टूबर 22। तो इस प्रकार से इसका शेड्यूल रहेगा। चॉइस फिलिंग के लिए जो डेट रहेगी 22 अक्टूबर से 25 अक्टूबर और result first round का डिक्लेयर हो जाएगा 28 अक्टूबर 22 को। इसके बाद में रिपोर्टिंग होगी, वो रिपोर्टिंग होगी इसमें 29 अक्टूबर से 4 नवंबर 22 तक। तो इस प्रकार से इसमें शेड्यूल दिया गया है, ये first round का शेड्यूल है इसमें। इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं हम Jharkhand स्टेट की। तो Jharkhand स्टेट के भी registration स्टार्ट हो गए हैं, इसका भी registration का शेड्यूल आ चुका है। तो इसमें जो ऑनलाइन application form सबमिशन करने हैं वो एट्थ अक्टूबर 22 से स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट रहेगी फोर्टीन अक्टूबर 22 तक। इसमें एप्लीकेशन एडिट के लिए फिफ्टींथ से सिक्सटीन अक्टूबर 22 का टाइम दिया गया है और स्टेट मेरिट सेवनटीन अक्टूबर 22 को आ जाएगी। इसमें यहाँ तक का ही इसमें शेड्यूल दिया गया है, बाकी का शेड्यूल बाद में दिया जाएगा। इसमें जो registration के लिए एप्लीकेशन fees है वो general E W S B C one B C two के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, S C S T female candidate के लिए टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है इसमें। तो ये इसकी fees है। तो इस प्रकार से ये तीन स्टेट्स के registration ओपन हुए हैं। बाकी स्टेट के जैसे जैसे registration ओपन होंगे, शेड्यूल आएगा, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।